वेल्कम टो नई सुबा कहानी घर नई सुबा टिस नेरेटिड बाई निस्मा आलम प्यारे दोस्तों, अस्सालाम अलेकुम नई सुबा के कहानी घर में खुशान दिन मैं हु निस्मा आलम और आज हम सुनेंगे लालची कबूतर की कहानी एक तफ़की बात है, एक तरफ पर दो कबूतर पैटे होए थे वो पुड़े मज़े से कप्पे लगा रहे थे अचानक से इसे में दाने डाले एक कबूतर चल्दी सोड़कर जमीन पे बैठा और चल्दी चल्दी सारे दाने खाने शुरू कर दिया इससे पहले एक दूसरा कबूतर आए उसके दाने मज़े से खाने लगा एक शुकारी में जाल डाला और उस कबूतर को अपने जाल में ठसा लिया और फिर और दाने डाले ताके दूसरा कबूतर भी खाज जाए लेकिन दूसरा कबूतर जदी से उड़कर जंगर की तरफ भाग गया और लालची कबूतर जाल लफस पर शिकारी की नजर हो गया तो देखा बच्चों लालच का कितना बुरा अंजाम होता है बिचारे कबूतर में लालच के चक्कर में आकर अपनी जिन्दगी गवा दी नई सुबा के कहानी घड़ में इतना ही मिलते हैं एक नई कहानी के सब तब तक के लिए अल्लाँ आफस्ष